दोस्तों कभी कभी रिलेशनशिप में ऐसा मोड़ आ जाता है जब पार्टनर किसी और के लिए आपको इग्नोर करने लगते हैं। मतलब वो दूसरों के बात पे चलना शुरू कर देते हैं। अगर दूसरा उसे कुछ समझाए, आपके विरुद्ध कुछ भड़काए तो वो वो चीज़ एक्सेप्ट कर लेते हैं और आपसे लड़ने लग जाते हैं। मतलब दूसरा आके आप दोनों के बीच में एक दरार पैदा करने की कोशिश करते हैं और पार्टनर भी उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। मतलब दूसरों की बातों से चलने वाला इंसान अगर आपके लाइफ में है या फिर अगर वो दूसरों के लिए आपको इग्नोर कर रहे हैं, आपके साथ झगड़ा कर रहे हैं, तो ये जो वीडियो है ना, ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊंगी कि थर्ड पार्टी को कैसे रिमूव करना है अपने लाइफ से, जो आके आप दोनों के बीच में ना आग लगा रहा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। Sreeparna Sree चैनल में न्यू हो तो अभी सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना कर जाओ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो एक बात आप ये समझ लो कि अगर कोई थर्ड पर्सन आप दोनों के बीच में आग लगा रहा है, आप दोनों के बीच में दिक्कत पैदा कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आप दोनों का जो रिश्ता है ना वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। अगर आप दोनों में रिश्ता सही रहेगा, आप दोनों का रिश्ता मजबूत होगा, तो किसी का मजाल ही नहीं कि वो आप दोनों के बीच में आके दरार पैदा करे। तो थर्ड जो पर्सन है जिसको आप बहुत बड़ा कुछ समझ के बैठे हो, असल में उसका क्षमता जो है ना बहुत सीमित है। वो इसीलिए आप दोनों के बीच में दरार पैदा कर पा रहा है क्योंकि आप दोनों के बीच में आपसी रिलेशनशिप में मजबूती कम हो गया है। आप दोनों के बीच में ऑलरेडी दरार पैदा हो गया है। आप दोनों की जो रिश्ता है ना वो दिखावटी है, वो चल रहा है ऊपर ऊपर, लेकिन अंदर से खोखला हो चुका है। अगर ऐसा होगा तो ही थर्ड पर्सन का हिम्मत होगा या फिर मजाल होगा कि वो आके आप दोनों के बीच में कुछ भी कहे या बोले।
इसीलिए दोस्तों पहले तो इस भ्रम से निकल जाओ कि थर्ड पर्सन आके आप दोनों का रिश्ता खराब कर रहा है, जबकि सच्चाई तो ये है आप दोनों का रिश्ता ऑलरेडी ख़राब हो चुका है। अब हम आते हैं मेन चीज़ में कि किस चीज़ के लिए आप दोनों में रिश्ता ख़राब हो गया है। अगर आप कभी भी ये चीज़ नहीं समझ पाओगे कि क्यों आप दोनों में रिश्ता ख़राब हो गया है, क्यों आप दोनों में इतना दरार पैदा हो गया है और क्यों आप दोनों में रिश्ता इतना कमज़ोर हो गया है, तब आप इस झमेले से कभी भी निकल नहीं पाओगे। क्योंकि जब आप दोनों में रिश्ता कमज़ोर होगा तब सिर्फ थर्ड पर्सन नहीं, सारे लोग आके आप दोनों के बीच में आग लगाने की कोशिश करेंगे। इसीलिए दोस्तों आपका मेन फोकस होना चाहिए आप दोनों के आपसी जो कनेक्शन है उसको मजबूत करने के लिए, ना कि आपकी फोकस जाना चाहिए थर्ड पर्सन में। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जानेंगे कि दोनों में रिश्ता कब ख़राब होता है, क्यों ख़राब होता है और जब ऐसा परिस्थिति हो जाए तो आपको कैसे इस चीज़ को हैंडल करना है।
अब देखो दोस्तों, लोग गलती ये करते हैं, जब उनको लगता है थर्ड कोई पर्सन उन दोनों के बीच में दरार पैदा करने की कोशिश कर रहा है, तब वो सीधा उस थर्ड पर्सन के ऊपर भड़क जाता है और वो अपने हस्बैंड को या फिर अपने बॉयफ्रेंड को या फिर अपने वाइफ को या फिर अपने गर्लफ्रेंड को बता देते हैं उस थर्ड पर्सन के बारे में और उनको लेके झगड़ा करना शुरू कर देते हैं। वो बार बार ये समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम जिनकी बात सुन के चल रहे हो ना, वो तुम्हें खराब सलाह दे रहा है, जिससे हम दोनों का रिश्ता बिगड़ रहा है। और ये चीज़ आपका पार्टनर कभी भी नहीं समझेगा। वो आपसे और ज़्यादा लड़ेंगे, वो आपसे ज़्यादा लड़ेंगे और जब आप उस थर्ड पर्सन के बारे में उल्टा सीधा बोलोगे तो फिर वो उनका प्रोटेस्ट भी करेंगे। और आपको हैरानी होगा ये देख के या फिर ये सोच के कि मेरा पार्टनर मेरा ना होके या फिर मेरे सपोर्ट में खड़ा ना होके उस थर्ड पर्सन के इशारे में चल रहा है या फिर उसके उंगली पे नाच रहा है और हम दोनों का रिश्ता खराब हो रहा है। तो ये जो आप सोच में चलते हो और ये जो काम करते हो, ये दोनों ही गलत है। पहली सोच तो आपका ये गलत है कि वो थर्ड पर्सन के हिसाब से चल रहा है, वो थर्ड पर्सन के वजह से आप दोनों में दरार पैदा हो रहा है, ये पहला गलत सोच है। आप दोनों के बीच में रिश्ता सही हो तो किसी थर्ड पर्सन का हिम्मत नहीं होगा आप दोनों के बीच में आए। तो आपको सबसे पहले ये गलती बंद करना पड़ेगा। अगर आपको पता भी चला है कि कोई थर्ड पर्सन है जिसकी वजह से आप दोनों में रिलेशनशिप ख़राब हो रहा है, वो कोई भी हो सकता है, वो पार्टनर के मम्मी हो सकते हैं, पापा हो सकते हैं, उसके फ्रेंड हो सकता है, कोई भी हो सकता है, वो मैटर नहीं करता कि वो कौन है। मेन चीज़ है, जब आपको पता चल गया है कि किसी भी थर्ड पर्सन की वजह से आप दोनों में झगड़ा हो रहा है, रिश्ता ख़राब हो रहा है, तो आपको इस चीज़ को अपने पार्टनर के साथ डिस्कस नहीं करना होता है। दोस्तों, हर एक चीज़ पार्टनर से डिस्कस करने के लिए नहीं बना है, ठीक है। आप लोग ऐसा समझते हो दुनिया का सारा जो टॉपिक है ना वो पार्टनर के साथ ही डिस्कस किया जा सकता है, ऐसी बात नहीं है। अगर आप सारा का सारा डिस्कस करोगे पार्टनर के साथ तो आपको झगड़ा मुफ्त में मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस टॉपिक के ऊपर बात ही नहीं करना है कि तुम उसके बात सुन के चलते हो, उसके कहना मानते हो, ये करते हो, वो करते हो, इस तरह से तो आपको कभी भी इस बात को उठाना ही नहीं है। आप जान गए यही काफ़ी है, बस अब आपको दूसरा काम करना है। आपको क्या करना है, देखना है किस चीज़ से आपका पार्टनर इरिटेट हो रहा है सबसे ज़्यादा, आपकी कौन सी वो बात है जिस वजह से पार्टनर को इरिटेशन हो रहा है, वो चीज़ करना आपको बंद करना पड़ेगा। आप लोग ना ऊपर ऊपर सब ठीक करने की कोशिश करते हो और जड़ में आप कभी भी पानी नहीं डालते हो तो जड़ जो है ना वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है।
आपको हमेशा जड़ मजबूत करना है, फिर ऊपर ऊपर का तो वो पेड़ अपने आप संभाल लेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ये चीज़ नोटिस करना है कि कौन से बात पे आपका जो पार्टनर है वो बहुत ज़्यादा बिगड़ रहा है, बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा है, वो उस बात को सही से ले ही नहीं पा रहा है या फिर वो टॉपिक उठते ही झमेला हो रहा है। आपको नोटिस करना पड़ेगा, फिर वो चीज़ करना बंद करो, ठीक है। या फिर आप अगर ऐसा बिहेव करते हो जिससे पार्टनर को इरिटेशन होता है तो वैसे बिहेव करना छोड़ दो। अगर आप टोंट करके बात करते हो जिससे झगड़ा होता है तो आप कुछ दिन टोंट करना छोड़ दो। अगर आप उसको कुछ उल्टा सीधा बोलते हो, ताना देते हो तो वो चीज़ करना छोड़ दो। मेन बात है पार्टनर के साथ जिस भी टॉपिक को लेके इरिटेशन पैदा हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, झमेला हो रहा है, गर्मा गर्मी हो रहा है, तो वो टॉपिक को आपको उठाना ही नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों नेक्स्ट जो आपको करना है वो है उसको कभी भी ये नहीं पूछना है कि तुम क्यों बदल गए हो, तुम दूसरों के लिए मुझे इग्नोर कर रहे हो, तुम्हें क्या दूसरा ज़्यादा प्यारा है। इस तरह से कोई कोई है ना इनडायरेक्ट वे में बोलते हैं, वो नाम तो नहीं लेते हैं थर्ड पर्सन का, लेकिन ऐसे इनडायरेक्ट वे में बोलते हैं। तो एक ही बात हुआ दोस्तों, घुमा के नाक दिखाना हुआ, तो ऐसा भी आपको नहीं करना है। आपको उसको टोन की वे में कुछ भी नहीं बोलना है, उसको ऐसे बिल्कुल नहीं बोलना है कि अब तो तुम मेरे साथ सही से बात नहीं करते हो, अब तो तुम मेरा कदर नहीं करते हो, मुझे इग्नोर करते हो, इस टाइप की कुछ भी बातें आपको नहीं बोलना है। ऐसा बोल बोल के आप लोग और उस थर्ड पर्सन की बातों से चलने के लिए अपने पार्टनर को मजबूर कर देते हो सबकॉन्शियसली, ठीक है। इसीलिए ऐसा आपको नहीं करना चाहिए, उल्टा उसके साथ हमेशा आपको प्यार से बात करना चाहिए और उसको इस तरह से बोलना है कि मुझे हमेशा आपके ऊपर भरोसा है कि आप सोच समझ के जो भी तय करोगे, जो भी डिसीजन लोगे वो हमेशा बेस्ट होगा, क्योंकि आप दूसरों के बात पे नहीं चलते हो। आपको ऐसे बोलना चाहिए। अगर आप पार्टनर को ये चीज़ बोलोगे ना कि मुझे आपकी सोच समझ के ऊपर, आपकी बुद्धिमानी के ऊपर भरोसा है, मुझे भरोसा है कि आप कभी भी दूसरों के बात पे नहीं चलते हो क्योंकि आपका बुद्धि बहुत तेज़ है, इस तरह से अगर आप बातें बोलोगे तो फिर धीरे धीरे ये जो दूसरों के बात सुनने का जो नशा है ना वो उतरेगा। उसको लगेगा सच में यार मैं गधा थोड़ी हूँ कि मैं दूसरों की बात पे चल रहा हूँ, मुझे तो अपने सोच समझ से चलना चाहिए। और जैसे वो इस तरह से अपने सोच समझ पे चलने लगेंगे और आप इरिटेट करना छोड़ दोगे, फिर अपने आप चीज़ें ठीक होने की तरफ जाएगा। लेकिन आप लोग क्या करते हो ना, ताले को कभी चाबी से नहीं खोलते हो, हमेशा हथौड़ा मारते रहते हो, तो कभी भी चाबी नहीं खुलेगा। आपको सही चीज़ सही टाइम पे अप्लाई करना पड़ेगा। इसीलिए साइकोलॉजी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आप उसको बोलोगे कि तुम तो दूसरों के बात पे चलते हो चलते हो, तो उतना ही वो दूसरों के बात पे ही चलेंगे। जितना आप उसको रोकने की कोशिश करोगे उतना वो उल्टा काम करेंगे। इसीलिए दोस्तों आपको कभी भी उसको किसी भी चीज़ में रोका टोकी, झगड़ा झमेला, चिल्लम चिल्ली ये सब नहीं करना है। आपको प्यार से सारी चीज़ों को हैंडल करना है।
जब भी आप बल प्रयोग करोगे तब आपके ऑप्शंस कम हो जाते हैं, जब आप बुद्धि प्रयोग करोगे तो आपके ऑप्शंस हज़ार हो जाते हैं। इसीलिए थोड़ा अपने दिमाग को शांत रखो, थोड़ा सा बुद्धिमानी से काम करो और अपने पार्टनर के साथ ऐसे पेश आओ जैसे कि पार्टनर को ये यकीन हो कि आप उनके दोस्त हो, दुश्मन नहीं। क्योंकि थर्ड पर्सन तो यही समझाते हैं ना कि तुम्हारा पार्टनर तो तुम्हारा बुरा चाहता है, तुम्हें इरिटेट करता है, तुम्हारा दुश्मन है, तो आपको उनका वही सोच पे पानी फेर देना है ताकि आपके पार्टनर को ये चीज़ खुद रियलाइज़ हो कि आज तक मैं गलत समझ रहा था, मेरा पार्टनर ही मेरा सच्चा दोस्त है और यही मेरा साथ देगा, बाकी सब तो ऐसे ही हमारे घर तोड़ रहे थे या फिर हमारे रिश्ते को ख़राब कर रहे थे। ये चीज़ उनको खुद रियलाइज़ होगा, लेकिन उसके लिए आपको मैं जो जो बताऊँ उसको सही से करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप उसको रियलाइज़ करवाने के लिए उसके सर पे चढ़ गए, हावी हो गए और चिल्लम चिल्ली करने लगे। ऐसे वो ज़िंदगी में कभी भी नहीं सुधरेंगे और अभी जो सिचुएशन है वो और ज़्यादा बिगड़ता जाएगा। तो I hope आप लोग वैसा नहीं करोगे। आज से मैं जैसे बोलूँ इस तरह से आप समझ के चीज़ों को हैंडल करोगे तो फिर देखना पार्टनर कभी भी दूसरों के बात पे नहीं चलेंगे या फिर दूसरों के बात पे चल के घर पे आके लड़ाई नहीं करेंगे। तो ज़रूर इसको फॉलो करना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में शेयर कर दो ताकि उनका भी थोड़ा भला हो जाए। और ऐसे वीडियोस डेली चाहते हो तो Sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बेल आइकॉन ज़रूर दबा देना। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।